सुप्रभात दोस्तों, मैं Shamayita Shamayita r Rupkotha ra इस चैनल में हर बुधवार की तरह आज भी हाजिर हुई हूँ आप लोगों के सामने एक नया कविता लेके। आज की कविता का जो टाइटल है, बांग्ला में अगर हम प्रोनाउंस करते हैं तो वो, वो है January. इसके लेखक भी हैं श्री Tinkori Patra. तो चलिए दोस्तों, आज इस कविता को हम पठन करना या पाठ करना शुरू करते हैं। January. January तुम अमित शक्ति शानित तलवार, पराधीनता की नागपास तोड़, वज्र निनाद विश्व विजय, शिकागो समुंदर के उस पार। January तुम प्रेम भक्ति कल्पतरु त्याग और शक्ति, जीव में शिव इंसानों की समाहार, शिमुलिया से पौंडीचेरी। January तुम सदाभास्वर विवेकानंद में शाश्वत, राह भटके की ध्रुव तारा तुम इंसानियत के मंत्र अमृत। January तुम हमारी पथ हमारी परिचय, वेद और वाणी, असतोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय। January तुम प्रचंड नवीन जड़ता विमुख विद्या और ज्ञान, कर्म में कठोर धर्म में उदार, स्निग्ध शीतल मुक्त प्राण। January तुम मीठे मधुर नलिन गुड़ और पीठे पुली, पहला तुम प्राणों की आराम, चैतन्य और ज्ञानों की डाली। बारहवीं तुम उदात्त पुकार विश्व की तामस तोरी, अंधेरा छोड़ नया प्रभात सबके पास लेकर छोरी। तेईस तुम वीर सेनानी वज्र निनाद दिल्ली चलो, श्रेष्ठ भारत स्वाधीन भारत जय हिंद सारे बोलो। छब्बीस तुम शांति की दूत स्फूर्तिले पंख श्वेत पारावत, विश्व तुम्हारा श्रेष्ठ आसन शांति नीड़ अमर, अमर भारत। मेरी भारत हमारी भारत महान भारत अमर भारत श्रेष्ठ भारत। तो दोस्तों आज की अनुवाद यहाँ पर ही समाप्त हुआ। कुछ कुछ जगह पे मैं रुकती हूँ क्योंकि ट्रांसलेट करते हुए आ, आ, Hindi शब्द प्रतिशब्द प्रतिशब्द या जो भी Hindi शब्द तत्सम संस्कृत शब्द तत्सम के रूप में बांग्ला में भी और संस्कृत और Hindi में भी इस्तेमाल होती हैं, प्रचलित हैं, उनके प्रयोग आसान होता है, लेकिन कुछ कुछ तत्सम से तद्भव भी हो चुका है और कुछ कुछ का मीनिंग जिस हिसाब से बांग्ला में व्यवहार होता है, उस हिसाब से हिंदी में नहीं व्यवहार होता है, इतना प्रचलित नहीं है। तो थोड़ा सा हिचकिचाहट होती है, थोड़ा सा रुकते हैं। ऐसे पता चलता है कि कविताओं के जो मूड है उसमें थोड़ा खलल होती है, थोड़ा सा रुकावट होती है, तो उसके लिए, रुकावट के लिए खेद है ज़रूर। लेकिन आज की ये जो कविता है कविता है ये पूरे के पूरे January महीने, एक January क्या क्या हमारे देश के लिए, पूरे विश्व के लिए क्या क्या लाया है, इसका सिग्निफिकेंस हम ना जानते हुए भी एक एक आप लोगों से मैं शेयर करना चाहूँगी। 26 January जो हमारे देश के लिए प्रजातंत्र दिवस है, वो स्वाधीनता से पहले इसी दिन में हम लोगों के लिए मतलब माना मनाया जाता था, स्वाधीनता दिवस मान, मनाया जाता था। और कई सारे देशों का इंडिपेंडेंस डे 26 January है। तो ये आ, आ, ये एक फुट नोट की तरह मैं आप लोगों के साथ शेयर की। और इसके साथ साथ और एक चीज़ शेयर करना चाहूँगी, January हम लोगों को खूब सारे खूब सारे बहुत बहुत ही अमित और नवीन बहुत ही सोच विचार के बहुत सारे इंसिडेंट से लत ल, मतलब खचाखच भरा हुआ इंसानों को बहुत ही सुंदर मन और बहुत ही सुंदर जीवन हम लोगों को उपहार दिया है। तो इसीलिए नए साल की शुरुआत होती है January से, जो शीतल कोमल होता है, तो उसके साथ ही हम इसको आवाहन कर रहे हैं January को। तो और बहुत ही करीब है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जन्मतिथि जो 23 January है। तो इसके लिए भी it is a tribute to the full month, whole month of January. तो आज के लिए यहाँ तक ही दोस्तों, आशा करती हूँ कि ये कविता की जो अनुवाद है ये आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मैं और एक बात बोलूँगी कि I hope कि मेरे पिताजी जिस मूड से ये कविता लिखे थे वही मूड को मैं आप लोगों के पास पहुँचा पाई। तो आज के लिए यहाँ तक ही, हम कल फिर से वापस आएंगे और एक कोई नया उपस्थापना के साथ। तो तब तक के लिए Shamayita को इजाज़त दीजिए। टाटा।